हेलो स्टूडेंट्स वेलकम अगें टू लंडरे देतीमन तो आज हम करने वाले हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर नमबर थ्री राजिस्थान के प्रमुक किसान आंदोलन तो बहुत ही अच्छे से कुशन पढ़ेंगे और उसका आंसर आप लोग सोचिएगा क्योंकि आप लोगों ने चैप्टर पैड लिया है ठीक है? कुशन वन देखिए बिजोलिया किसान आंदोलन में किस जाती के किसानों का योगदान सरवादिक धा? ठाकड जाती कुशन टू देखें किस चरण में बिजूलिया किसान आंदोलन का नेतरत्व वहां के जो इस्थानिय लोग थे उन्होंने किया किस चरण में बिजूलिया किसान आंदोलन का नेतरत्व जो है वहां इस्थानिय लोगों के द्वारा किया गया तो प्रथम चरण जो की 1897 से 1915 तक जो चला तो यहां पर नित्रत्व करने वाले थे वहां की जंदा, वहां के इस्थानी है लोग कहां के? बिजोलिया के Q3 देखें बिजोलिया किसान आंदोलन राष्ट्रिय मुख्य धारा से कब और किस चरण में जुड़ा? बिजोलिया किसान आंदोलन जो है वो राष्ट्रिय मुख्य धारा से कब और किस चरण में जुड़ा? तो यहां दूसरे चरण में जो की 1915 से लेकर 1923 तक चला तो इस समय जो है इसका जो संचालन है वो राष्ट्रिय स्तर के जो योग या अनुभवी व्यक्ति जो थे उनके द्वारा किया गया और यह राष्ट्रिय मुख्य धारा से जुड़ा विजोलिया किसान आंदुलन के किस चरण को पराभवकाल की संग्या दी गई तो वह चरण था तीसरा चरण जो की 1923 से प्रारंब हुआ और 1941 में जाकर समाप्त हुआ विजोलिया किसान आंदुलन की आधार सिला किस गाउं में रखी गई विजोलिया किसान आंदुलन की आधार सिला किस गाउं में रखी गई तो ये प्रारंब होता है विजोलिया के एक गाउं से गिर्धर पुरा गाउं याद रखिएगा एक्जाम में गिर्धारी पूर इस तरीके से भी नाम बदल सकते हैं ठीक है तो ये था गिर्धर पुरा गाउं। चम्वरी कर किसके द्वारा शुरू किया गया। चम्वरी कर क्या है पुत्री के विवहा पर दिया जाने वाला एक कर्ण। तो ये किसके समय जो है वो प्रारम किया गया था। तो इसको प्रार्म करने वाला था राव किर्शन सिंग जिसने 1903 इस्वी में से प्रार्म किया था। विजे सिंग पतिक ने बिजूलिया में किस सभाखा गठन किया था। पतिक ने विजूलिया में विद्या परचारणी सभा का गठन किया था कुशन इतने ज़्यादा इंप्रोटेंट है वो आपको एक्जाम जब आप देंगे तो वहाँ आपको पता चलेगा कि हमने कितने अच्छे कुशन जो है वो उनको याद किया और ऐसे ही उठकर जो है वो आमारे एक्जाम में आ गए तलवार बंधाईकर किसके द्वारा सुरू किया गया था किसान आंदोलन जब हुआ विजूलिया में तो वहाँ पर तलवार बंधाईकर किसके द्वारा प्रारम किया गया तो चमरीकर जो की कृषन सिंग जो था उसके द्वारा प्रारम किया गया और प्रत्वी सिंग के द द्वारा तलवार बंधाई कर प्रारम किया गया 1906 इस्वी में उपर माल पंच बोड की स्थापना कब की गई तो इसकी स्थापना जो है 1917 इस्वी में की गई थी हर्याली अमावस के दिन ठीक है 1917 में हर्याली अमावस्या के दिन उपर माल पंच बोड की जो है वो इस्थापन की गई थी विजे सिंग पतिक को उपर माल की किसानों के द्वारा किस नाम से संबोधित किया गया विजे सिंग पतिक को उपर माल की किसानों के द्वारा किस नाम से संबोधित किया गया तो इन्हें ये लोग महातमा जी कहकर संबोधित करते थे उपर माल पंच बोर्ड जो है जहां इस्थापना होती है तो यहां पर यह बहुत ज़्यादा लोगप्रिय हो जाते हैं लोगों में और यहां के जो निवासी हैं इनको महात्मा जी कहकर पुलाते हैं किसके माध्यम से पतिक जी ने विजोलिय किसान आंदोलन को राष्ट्री इस्तर तक पहुँचाने का प्रयास किया तो प्रताब नामक जो समाचार पत्र था, इसके समपादक थे गनेश संकर विध्यार्थी, जिसने बिजोलिया में जो किसान आंदोलन हुआ, इसको राष्ट्री स्तर तक पहुंचाया गांदी जी ने किसे उपर माल के किसानों की इस्तिती की जाच करने के लिए बिजोलिया भेजा गांदी जी ने उपर माल के किसानों की जो इस्तिती खराब थी जिसके लिए वो आंदूलन कर रहे थे उसकी जाच करने बिजोलिया जो है वो किसे भेजा तो गांदी जी ने बेजा महादेव भाई को किसे बेजा था महादेव भाई को बेजा था कि उपर माल के जो किसान है उनकी इस्तती की जो है वो जाच करके आएं 1941 में मेवाड के दीवान टी विजय रागवाचारे की तरफ से किसे बिजोलिया के किसानों से समझोता करने भेजा गया तो यहाँ पर के जो मेवाड के जो दीवान थे टी विजय रागवाचारे इनकी तरफ से किसे विजोलिया के किसानों से समझोता करने के लिए भेजा गया तो यहाँ भेजा गया राजस्व मंत्री डॉक्टर मोहन सिंग महता को बेंगू किसान आंदोलन की सुरुवात किस इस्थान से हुई तो बेंगू किसान आंदोलन जो है वो प्रारम होता है भेरुकुंड मेनाल से 1921 जो है बेंगू किसान आंदोलन प्रारम हुआ ठीक है बेंगो किसान आंदुलन का नित्रत्व किस ने किया तो बेंगो किसान आंदुलन मिवाड का ही है तो ये आंदुलन जो है इसका नित्रत्व करने वाले थे राम नरायन चौधरी ठीक है तो राम नरायन चौधरी की पत्नी का क्या नाम है हमने जो है वो लास्ट चेप्टर में पढ़ा था तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताईएगा कि राम नारायन चौधरी की पतनी का क्या नाम था तो बेंगो किसान आंदोलन का नित्रतों करने वाले थे राम नारायन चौधरी बेंगू किसान आंदोलन के दोरान ठाकुर अनूप सिंग और राजिस्थान सेवा संग के मद्दे हुए समझोते को कौन सी संग्या मिली विजोलिया किसान आंदोलन में हमने देखा एक था कृसन सिंग जिसने की 1903 में चहुरी कर लगाया दूसरा था राओ प्रत्वी सिंग जिसने 1906 में तलवार मधाई कर लगाया और तीसरा यहाँ पर देखिए बेंगू किसान आंदोलन में जो यहाँ ठाकूर है अनूप सिंग अनूप सिंग और आजिस्थन सिवसंग के बीच में समझोते को क्या संग्या दी गई इसे दिया गया बॉल सैविक समझोते की संग्या रूपा जी और करपा जी धाकड का संबंद किसे किसान आंदोलन से था रूपा जी और करपा जी धाकड तो ये संबंदित रहे हैं बेंगू किसान आंदोलन से किसे संबंदित थे ये बेंगू किसान आंदोलन से संबंदित थे रूपा जी और करपा जी धाकड ठीक है तो ये इनको जो है गोलियों से भून दिया गया था और ये सहीद हो गए थे भरतपुर किसान आंदुलन का नेतरत्व किस ने किया भरतपुर किसान आंदुलन का नेतरत्व किस ने किया तो इसका नेतरत्व भोजी लंबरदार ने किया भरतपुर किसान आंदुलन का नेत रत्व जो है वो भौजी लंबरदार ने किया 1931 में मेव किसान आंदुलन को संगटित रूप किसने परदान किया तो 1932 में मुहमद हादी ने मेव किसान आंदुलन को संगटित रूप परदान किया मुहमद हादी ने किस संगठन की स्थापना की मुहमद हादी ने किस संगठन की स्थापना की तो इन्होंने अंजुमन खादिम उल इसलाम नामक एक संस्था है इसे इन्होंने स्थापित किया मेव किसान आंदोलन जो कहां हुआ अलवर में इसका नेतर तो किस ने किया मेव किसान आंदोलन का नेतर तो किस ने किया तो इसका नेतर तो किया चौधरी यासीन खान ने किया नीमू चड़ा हत्याकान कब हुआ तो अलवर में जो किसान आंदोलन हुआ 1921 में स्टार्ट हुआ वहाँ पर नीमू चड़ा हत्याकान हुआ 1925 ठीक है 14 मई 1925 को नीमो चाड़ा हत्याकान हुआ Question 23 देखिए बूंदी राज्य के किसे शेतर के किसानों ने बूंदी प्रशाषन के विद्व आंदुलन आरम कर दिया तो यहाँ पर किसे शेतर के किसानों ने आंदुलन किया बूंदी राज्य में बूंदी किसान आंदोलन का नेतरत्व किसके पास था नेतरत्व करता कौन थे बूंदी किसान आंदोलन के तो पंडित नेनुराम या जिने हम नेनुराम दोनों ही देखिए नेनुराम या नेनुराम इन्होंने किया था नेतरत्व बूंदी किसान आंदोलन का बूंदी किसान आंदुलन के दौरान किस गाओं में सभा पर लाथी चार्ज किया गया बूंदी किसान आंदुलन के दौरान किस गाओं में सभा पर लाथी चार्ज किया गया तो यहाँ पर डाबी जो गाओं है तो डाभी गाउं में जो है जो सभाँ हो रही थी वहाँ पर लाथी चार्ज हुआ था बुंदी किसान आंदरन के दौरान डाभी गाउं में हुए लाथी चार्ज से कौन सहीध हुए तो यहां नानक बिहील और देवलाल गूर्जर जो है वो सहीध हुए कुशन जो है वो मैं यहां दो बार पढ़ती हूँ आंसर दो बार बताती हूँ ताकि आपको जल्दी से जल्दी यह याद हो सके कुशन 27 देखिए सीकर के जायट आंदोलन के लिए किसानों को संगठित होने के लिए प्रेणा देने वाली महला कौन थी तो वो थी धापी दादी डावडा कांड का संबंद किस आंदोलन से है तो मारवाड किसान आंदोलन से संबंदित है डावडा कांड ठीक है याद रखें डावडा कांड जो है वो है किस से संबंदित है मारवाड किसान आंदोलन से संबंदित है डावडा गाउं कहां पर है तो ये जो गाउं है वह दीरवाना परगना यहां इस्तित है सीकर में विसाल जाट प्रजापती महायग का आयोजन कब किया गया तो यहां पर 20 से 29 जनवरी 1934 को विशाल जाट प्रजापती महायग का आयोजन किया गया बीका नेर में किन किसानों ने जागीरदारों के खिलाफ आवाज उठाई बीका नेर में किन किसानों ने जागीरदारों के खिलाफ आवाज उठाई तो 1937 में उद्रा सर के किसानों ने जागीरदार के खिलाफ आवाज उठाई बीका नेर में ठीक है बीका नेर में उद्रा सर के किसानों ने जागीरदार के खिलाफ आवाज 1937 में उठाई दुद्वा खारा या चूरू किसान आंदलन का नेतरतों किसने किया तो दुद्वा खारा किसान आंदलन का नेतरतों करने वाले थे हनुमान सिंग कुशन 33 देखिए किस सभा के संघर्च के दौरान राय सिंग नगर में हुई पुलिस कारवाई में बीर्वल सिंग सहीद हुए किसे सभा के संगर्ष के दौरान राइसिंग नगर में हुई पुलिस कारवाई में बीर्वल सिंग सहीद हुए तो ये प्रजाब परिशद एक जुलाई 1946 को जो है इसका आयोजन किया गया था ठीक है तो इसमें जो है राय सिंग नगर में जो पुलिस कारवाई होती है तो इसमें बीरवल सिंग जो है वो सहीद हो जाते है बीकानेर में परम परागत लाग बाग बेगार प्रथा का जो सर्व परथम विरोध किस ने किया विकानेर में जो परम परागत लाग बाग बेगार चल रही थी तो इसका सरव पर्थम विरोध करने वाले थे कुंबा राय आरे कौन थे कुंबा राय आरे कुंबा राम आरे कुंबा राम आरे की प्रसिद्य रचना कौन सी है कुम्बा राम आरे की प्रसिद्ध रचना जो है वह कौन सी है तो इनकी जो प्रसिद्ध रचना है उसका नाम है किसान यूनियन क्यों ठीक है इनकी जो पुस्तक है उसका क्या नाम है कुम्बा राम आरे की किसान यूनियन क्यों किसे किसान हत्याकांड की तुलना गांधी जी ने जलियावाला बाग हत्याकांड से की नीमू चड़ा हत्याकांड जो कि कहां अलवर्ट में हुआ तो अलवर किसान आंदोलन के नाम से भी हम इसको जानते हैं जो की 1925 में हुआ तो इसकी जो है तुलना करते हैं गांदी जी जलिया वाला वाग हत्याकान से उससे भी ज़्यादा भयानक इसको बताते हैं तो यहां पर यह चैप्टर जो है जितने भी important question आपके बन सकते थे वो मैंने यहां पर बनाए 36 questions जो की आप लोग याद रखेंगे हर एक question important है एक भी question ignore नहीं कर सकते सभी आपको याद रखने हैं तो इसी तरीके से जो है इनको याद करिए बार बार जो है वीडियो pause करके answer देने की कोशिश करिए नहीं भी समझ में आते हैं तो आप लोग जो है वो chapter को जो है वो पढ़िए और फिर यहाँ पर question answer पर आईए यह question answer बहुत जादा महतपूर्ण है चलो मिलते हैं next वीडियो में जहां हम fourth chapter के question answer करेंगे Thank you